नमस्कार फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं VatsUvaach और मैं हूं Mukesh Vats. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कर्क राशि या लग्न वालों के लिए वर्ष 2024 किस तरीके का होगा, कर्क राशि वालों का स्वास्थ्य कैसा होगा, परिवार में किस प्रकार की सुख शांति होगी, आमदनी कैसा रहेगा, वो कौन से इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जिनका आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए, और साथ ही मैं कुछ बहुत सरल उपाय भी बताऊंगा जिनको करते हुए आप इस वर्ष को और भी बेहतर बना सकते हैं। तो आपका यदि कर्क राशि या लग्न है तो आप इस वीडियो को अंतिम तक देखिएगा। आप लोग यदि मेरे वीडियो देखते आए हैं और मेरे वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे हम जैसे कंटेंट क्रिएटर्स को और कुछ तो नहीं लेकिन एक मोटिवेशन मिलता है। फ्रेंड्स, जब कभी भी हम लोग वर्ष की बात करते हैं, वर्ष फल की बात करते हैं, तो जो चार स्लो मूविंग प्लैनेट्स हैं उनका रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि वह एक ही स्थान में बहुत ज़्यादा समय तक रहते हैं, इसीलिए बहुत लॉन्ग लास्टिंग परिणाम हम लोगों को देते हैं। मैं किस प्लैनेट्स की बात कर रहा हूं? जुपिटर, सैटर्न, राहु एवं केतु। अब जैसे स्क्रीन पर आपको मैं कुंडली दिखा रहा हूं, आप देखिए कर्क राशि या लग्न वालों के लिए शनि पूरे वर्ष आठवें भाव में रहेंगे, राहु पूरे वर्ष आपके नाइन्थ हाउस में रहेंगे और केतु पूरे वर्ष आपके थर्ड हाउस में रहेंगे। देवगुरु बृहस्पति की बात करें तो 2 मई तक वो आपके टेंथ हाउस में रहेंगे और सेकंड मई के बाद वो आपके एलेवेंथ हाउस में आ जाएंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि ये प्लैनेट्स पूरे वर्ष तक कर्क राशि वालों को किस तरीके का परिणाम देते हैं। सबसे पहले हम लोग देवगुरु बृहस्पति की बात करते हैं। फ्रेंड्स, सेकंड मई तक जुपिटर आपके कर्म भाव में है, टेंथ हाउस में है, तो कैरियर से संबंधित डेवलपमेंट के लिए ये बहुत अच्छा समय है। आप यदि काम ढूंढ रहे हैं या फिर किसी काम में पहले से लगे हुए हैं तो देवगुरु बृहस्पति आपको उसमें सफलता दिलाएंगे।
यहां से बैठकर वो आपके सेकंड हाउस को भी देख रहे हैं, इसलिए काम में वृद्धि होगी तो आमदनी में भी वृद्धि होगी। टेंथ हाउस में बैठकर देवगुरु बृहस्पति आपके सिक्स्थ हाउस को भी देख रहे हैं, इसलिए मेहनत इस समय में आपको करना होगा और इस मेहनत का लाभ अभी तो आपको मिलेगा ही। इसके बाद जब जुपिटर आपके एलेवेंथ हाउस में आएंगे तो आज के किए गए काम का आपको ज़्यादा लाभ उस समय में मिलेगा जब सेकेंड मई के बाद वो आपके एलेवेंथ हाउस में आ जाए। देवगुरु बृहस्पति आपके नाइन्थ हाउस के लॉर्ड हैं, त्रिकोण भाव के स्वामी हैं और एक केंद्र भाव में है। तो ये पहला चार महीना आप एक तरीके से समझिए तो ट्रांजिट में एक राजयोग बन रहा है। भाग्य में वृद्धि दसवें में बैठे हुए देवगुरु बृहस्पति इसलिए अवश्य करवाएंगे। कुछ लोगों को इस समय में काम से संबंधित यात्राओं पर जाने का मौका मिल सकता है और इनमें से हो सकता है कुछ लोगों को विदेश यात्राएं भी करनी पड़े, इसकी संभावना है। सिक्स्थ पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि है, तो जैसा मैंने पहले कहा मेहनत आपको करना होगा। कुछ लोगों को इस समय में कंपटीशन, जो आपके प्रतिस्पर्धी हैं, वो कुछ चैलेंजेस, परेशानियां क्रिएट कर सकते हैं और चूंकि सिक्स्थ हाउस है इसलिए स्वास्थ्य का भी आप लोगों को कुछ ध्यान रखना चाहिए। विशेषकर देवगुरु बृहस्पति के दूसरे पर दृष्टि है और सिक्स्थ पर भी दृष्टि है, तो दूसरा यानी कि खान पान, उसका ध्यान रखिएगा, नहीं तो देवगुरु बृहस्पति क्या है, हमारे बॉडी में फैट अक्यूमुलेशन के कारक भी हैं, तो आपका मोटापा बढ़ सकता है, आलस बढ़ सकता है, ऊर्जा की कमी हो सकती है। इस समय में जो लोग भी फैमिली बिजनेस में हैं वो लोग अच्छा करेंगे। दूसरे पर गुरु के प्रभाव से आपकी वाणी में भी एक आकर्षण आएगा और इसके वजह से आपके रिलेटिव्स, आपके परिवार के लोग, उनका सहयोग मिलेगा, वो खुश रहेंगे आपसे। दूसरे भाव पर शनि एवं गुरु दोनों का सम्मिलित प्रभाव रहेगा पहला फोर मंथ्स तक। तो आप कह सकते हैं कि आपके सेकंड हाउस पर डबल ट्रांजिट का प्रभाव है। इसके वजह से क्या होगा, आमदनी के स्रोत, नए अवसर आप लोगों को मिलेंगे और इससे भविष्य में आपकी आमदनी में वृद्धि होगी, ये दिखता है।
चौथे भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि है तो बहुत सारे लोग इस समय में घर खरीदने का भी मन बना सकते हैं। कई लोगों के वाहन के योग भी बनते हैं, गाड़ी वगैरह खरीद सकते हैं। फोर्थ मतलब सुख संसाधनों में वृद्धि होगी और उस पर आप खर्च करेंगे। कार्य क्षेत्र में आपको इस समय में प्रमोशन, रिकॉग्निशन मिल सकता है। जो लोग भी बिजनेस में हैं वो लोग अपने बिजनेस में इस समय में चाहे तो उसको एक्सपैंड कर सकते हैं। चौथे भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि से कुछ लोगों के घरों पर मांगलिक कार्य भी संपन्न किए जा सकते हैं। घर पर पूजा पाठ का माहौल बन सकता है। सेकंड मई के बाद देवगुरु बृहस्पति आपके इलेवेंथ भाव में आ जाएंगे। इलेवेंथ भाव क्या होता है फ्रेंड्स? लाभ का होता है और देवगुरु बृहस्पति को इसका कारक भी माना जाता है। इलेवेंथ में देवगुरु बृहस्पति बहुत अच्छे परिणाम देते हैं। तो आप जिस किसी फील्ड में भी काम करते हैं या किसी नए कार्य को भी करने का प्रयास आप यदि कर रहे हैं तो देवगुरु बृहस्पति आपके लिए नए अवसर क्रिएट करेंगे। कई लोगों के आमदनी के कई स्रोत इस समय में बन सकते हैं, मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम। इसका मतलब है कि इलेवेंथ में बैठे हुए गुरु आपके विश फुलफिलमेंट का कार्य करेंगे। इलेवेंथ हाउस विश फुलफिलमेंट का भी है। आप इस समय में मेहनत और हिम्मत दोनों दिखाएंगे, पीछे नहीं रहेंगे। ऊर्जा आपकी बनी रहेगी, नए कार्यों को करेंगे और इससे आपको लाभ होगा। जो लोग भी सेल्स के फील्ड में हैं, कम्युनिकेशन के फील्ड में हैं, लेखक हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव फील्ड में हैं, उन लोगों के लिए ये समय बहुत अच्छा बन जाता है। भाग्य भाव के स्वामी की दृष्टि तीसरे भाव पर है, इसलिए आप यात्राओं पर जाएंगे और उससे भी आपको लाभ मिलेगा। सेकंड मई के बाद आपके पांचवें भाव पर शनि एवं गुरु दोनों की सम्मिलित दृष्टि होगी, तो इसका मतलब है कि आपके फिफ्थ हाउस पर डबल ट्रांजिट का प्रभाव पड़ेगा। फिफ्थ हाउस एनर्जाइज हो रहा है, तो पांचवें भाव से संबंधित जो भी कार्य हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी और इसमें आप बढ़ोतरी देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल, आपके बच्चे, उनको आप देखिएगा इस वर्ष में बढ़िया सफलता मिलेगी। कुछ लोगों के बच्चे अपने कैरियर में सेटल हो जाएंगे या फिर यदि वो पढ़ाई में हैं तो उनको शिक्षा में कुछ उपलब्धि मिलेगी। कई लोग जो संतान प्राप्ति के लिए इच्छुक थे, लालायित थे, काफी दिनों से प्रयास कर रहे थे, उन लोगों को संतान प्राप्ति में सफलता मिलेगी। कुछ लोगों के प्रेम विवाह के योग भी बन सकते हैं। गुरु की सातवें पर भी दृष्टि है, तो आपके जीवन साथी के लिए भी यह समय बहुत अच्छा है, आपके स्पाउस अच्छा करेंगे। और सेकंड मई के बाद आप यदि बिजनेस में हैं तो बिजनेस को आप एक्सपैंड करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए कार्य करेंगे और उसमें सक्सेस मिलेगा। इस समय में आपको नए पार्टनर्स मिल सकते हैं जो लोग बिजनेस में हैं। दूसरों के सहयोग से आपका व्यवसाय इस समय में अच्छा चलेगा। कुछ लोगों को इस समय में बहुत बड़े डील्स और कॉन्ट्रैक्ट्स भी साइन करने को मिलेगा, इससे भी आपकी आमदनी में वृद्धि होगी। सातवां भाव फ्रेंड्स समाज में मान प्रतिष्ठा का भी है। मान प्रतिष्ठा में आपकी वृद्धि अवश्य होगी, समाज में रिकॉग्निशन मिलेगा। आपके पिता के लिए भी ये समय अच्छा हो जाता है क्योंकि जुपिटर आपके नाइन्थ हाउस के लॉर्ड हैं। फिफ्थ हाउस पर गुरु की दृष्टि है, इसलिए आध्यात्म, मंत्र साधना, गुरु के प्राप्ति के लिए भी ये वर्ष और खास करके मई के बाद अच्छा हो जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स हम लोग सैटर्न के इफेक्ट्स को देखते हैं। सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि शनि आप लोगों के लिए एक मारक प्लैनेट है क्योंकि सेवेंथ और एट्थ हाउस के लॉर्ड हैं और इस पूरे वर्ष में शनि आपके लग्न या चंद्रमा से अष्टम में बैठे हैं, तो ये बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। खास करके इस समय यदि आपका कोई मारक महादशा या अंतर्दशा चल रहा है तो ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा नहीं है। अब फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपका बुध का महादशा चल रहा है या अंतर्दशा चल रहा है या शनि का महादशा या अंतर्दशा चल रहा है, तो ये दोनों क्या है, मारक प्लैनेट हैं आपके लिए। तो फिर ये शनि आपको स्वास्थ्य संबंधित चिंताएं देंगे। दाम्पत्य भाव के दूसरे भाव में बैठे हुए हैं शनि, इसलिए दाम्पत्य जीवन में उतार चढ़ाव दे सकते हैं। कुछ लोगों को इस वर्ष सरकारी पक्ष से अड़चने आ सकती है। कुछ लोगों पर इस समय में लांछन और बदनामी, इसका भी सामना करना पड़ सकता है। कार्य क्षेत्र में भी शनि का प्रतिकूल असर पड़ सकता है क्योंकि शनि की तीसरी दृष्टि आपके टेंथ हाउस पर है। तो इस समय में अपने वर्क प्लेस पर अपनी वाणी और अपना वर्तन, बिहेवियर का विशेष ध्यान रखिएगा। यदि महादशा अंतर्दशा अच्छा चल रहा है तो फिर कुछ लोगों के लिए जॉब चेंज के योग बन सकते हैं। लेकिन फिर भी जब नया जॉब को एक्सेप्ट करते हैं तो उसके पहले टर्म्स एंड कंडीशंस, कंपनी की स्थिति, टीम कैसी है, कंपनी टाइम पर पैसा देती है या नहीं, कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड कैसा है, इन सभी चीज़ों पर एक बार गौर कर लीजिएगा। अच्छे से सोच विचार करके ही जॉब एक्सेप्ट करना चाहिए।
एट्थ हाउस में बैठकर शनि आपके दूसरे भाव को भी देखेंगे। अपनी वाणी पर आपको संयम रखना पड़ेगा। कई बार क्या है, शनि का जब प्रभाव सेकंड हाउस पर पड़ता है तो व्यक्ति बहुत ज्यादा स्पष्टवादी हो जाता है। स्पष्टवादी होना अच्छा है, लेकिन हर समय अच्छा नहीं होता है। कभी-कभी ये लॉसेस दे जाता है। आप किसी कुरूप व्यक्ति को कह दें कि तुम देखने में अच्छे नहीं लगते हो तो उसको अच्छा नहीं लगेगा। तो इसके वजह से क्या होगा, सेकंड हाउस संबंधियों का भी है, रिलेटिव्स के साथ संबंध खराब हो सकते हैं। धन संग्रह करने में भी थोड़ा सा मशक्कत, मेहनत करना पड़ेगा। पांचवें पर दृष्टि है शनि की, इसलिए speculative activity, share market, gambling, सट्टा, इन चीजों से दूर रहिएगा। फाइनेंशियल रिस्क लेने से बचिएगा। सेकंड मई के बाद पांचवें भाव पर डबल ट्रांजिट का प्रभाव पड़ेगा, तो जो लोग भी शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं या संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं, नए आइडियाज पर काम करते हैं, उन लोगों के लिए समय अच्छा हो जाएगा। सेकंड मई से पहले आपके दूसरे भाव पर डबल ट्रांजिट का प्रभाव रहेगा। तो जैसा मैंने पहले ही कहा, धनोपार्जन के लिए समय बढ़िया है। शनि एवं मंगल जब आपके एट्थ हाउस में कंजंक्शन करेंगे, एक समय आएगा जब मार्स आपके सैटर्न के साथ एट्थ हाउस में आ जाएंगे, उस समय में बच्चों के स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि मंगल आपके फिफ्थ हाउस के लॉर्ड हैं और टेंथ भाव के स्वामी भी हैं। तो इसलिए उस टाइम में अपने कार्य क्षेत्र का भी ध्यान रखना चाहिए। बच्चों का स्वास्थ्य, उनका व्यवहार, वर्क प्लेस पर आपका परफॉर्मेंस, इन सभी चीजों पर ध्यान रखना होगा। सप्तमेश अष्टम भाव में है, सेवेंथ हाउस के लॉर्ड एट्थ में है, तो कुछ लोगों को इनहेरिटेंस का फायदा मिल सकता है, लेकिन गृहस्थ जीवन के लिए, वैवाहिक जीवन के लिए ये थोड़ा सा मुश्किलें क्रिएट कर सकते हैं। शनि के आठवें में होने की वजह से छुपे हुए रोग, सीक्रेटिव डिजीज होने की समस्याएं कुछ लोगों को हो सकती हैं। प्रोस्टेट का प्रॉब्लम, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, महिलाओं को गायनेक प्रॉब्लम्स, इनका सामना करना पड़ सकता है। अब हम लोग बात करते हैं फ्रेंड्स राहु की। राहु इस वर्ष आपके नाइन्थ हाउस में बैठकर क्या रिजल्ट्स देंगे? देखिए फ्रेंड्स, राहु हमेशा आपको लीक से हटकर चलने की एक प्रेरणा देता है। तो आपके भाग्य भाव में जब राहु बैठेगा तो ये आपके भाग्य पक्ष को एक नया आयाम देने का प्रयास करेगा।
धर्म के भाव में चांडाल का बैठना धार्मिक दृष्टिकोण से या आध्यात्मिक दृष्टिकोण से तो बहुत अच्छा नहीं माना जाएगा, लेकिन आर्थिक दृष्टिकोण से और मॉडर्न दुनियादारी की जो बातें होती है, जैसे कि विदेश यात्राएं, विदेश से लाभ, उच्च शिक्षा में सफलता, आर्थिक मामलों में वृद्धि, इन चीज़ों के लिए नाइन्थ हाउस का राहु अच्छा काम करेगा। राहु जब आपके नाइन्थ हाउस में आए थे अभी अक्टूबर एंड में, तो उस समय मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया था, उसको मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगा, उसको आप लोग यदि नहीं देखे हैं तो एक बार अवश्य देख लीजिएगा। अभी के लिए इतना है कि नाइन्थ हाउस में जब राहु बैठे हुए हैं और राहु के डिस्पोजिटर जुपिटर की स्थिति अच्छी है तो कुछ लाभ दे सकता है, सडन फॉरेन ट्रिप वगैरह राहु आपको दे सकता है। और अगल-बगल के माहौल से अलग कुछ करने का प्रयास आपसे ये करवा सकता है। इस समय में ध्यान सिर्फ ये रखिएगा कि अधार्मिक और अनएथिकल कार्यों से दूर रहिएगा। इसके बाद केतु की बात कर लेते हैं। केतु की यदि बात करें तो थर्ड में बैठकर केतु आपको एक फायरीनेस दे सकता है। ऊर्जा से आप भरपूर रहेंगे, लेकिन टेम्परामेंट खराब हो सकता है। आप इस समय में बहुत कुछ करना चाहेंगे, बहुत कुछ कर गुजरने की प्रवृत्ति थर्ड हाउस का केतु आपको देगा, आपके पराक्रम को बढ़ाएगा। आप नए कार्यों को करने की ओर उन्मुख होंगे। आपके भाई बहनों को भी ये लाभ दिलाएगा। केतु थर्ड हाउस में है तो धार्मिक यात्राओं पर जाने के भी योग कुछ लोगों के लिए बन सकता है। सिर्फ यही ध्यान रखिएगा कि थर्ड हाउस में इस वर्ष दो ग्रहण लगेंगे। ग्रहण के आसपास अति बहादुरी से बचिएगा और अपने संवाद का, अपने कम्युनिकेशन का बहुत ध्यान रखिएगा। तो कुल मिलाकर यदि देखें फ्रेंड्स, तो कर्क राशि या कर्क लगन वालों के लिए ये वर्ष एवरेज या एवरेज से अच्छा वर्ष माना जाएगा। अष्टम शनि की वजह से कुछ चुनौतियां हैं, लेकिन दूसरे प्लैनेट्स आपको अच्छे रिजल्ट्स दे रहे हैं। अब सवाल है कि रेमेडीज क्या करना चाहिए। देखिए, इस समय में अष्टम शनि यानी कि ढैया चल रहा है, इसलिए हनुमान जी को बिल्कुल पकड़ कर रखिए। उनकी पूजा यदि आप लोग करते रहेंगे तो बिल्कुल ठीक रहेंगे। शनिवार के दिन हनुमान जी के मंदिर का दर्शन कर लीजिए, हनुमान चालीसा, बजरंग बान, सुंदरकांड ये सब कर सकते हैं। यदि daily करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। नीडी लोगों को कुछ फूड डोनेशन वगैरह भी करते रहेंगे तो वो भी एक बहुत अच्छा रेमेडी है। ढैया से मेंटली आदमी ज़्यादा परेशान रहता है, तो मेडिटेशन यदि करते हैं और उसके साथ भगवान शिव का कोई भी मंत्र, ओम नमः शिवाय भी हो सकता है, उसकी चैंटिंग यदि करते हैं तो ये भी कर्क राशि या कर्क लगन वालों के लिए बहुत अच्छा रेमेडी का काम करेगा। ये था फ्रेंड्स कर्क राशि या कर्क लगन वालों के लिए साल 2024 किस तरीके का रहेगा। मुझे उम्मीद है वीडियो आप लोगों को डिटेल्ड लगा होगा, लॉजिकल लगा होगा। यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिएगा और भी अपने फ्रेंड्स और फैमिली के बीच में शेयर कीजिएगा, खास करके तब जब उनका कर्क लगन या कर्क राशि हो। आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम दूंगा। फिर से हम लोगों की मुलाकात होगी अगले वीडियो में किसी और विषय के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हर हर महादेव, भारत माता की जय।